सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे एप्लीकेशन ऑब्वियसली ओपन कर देनी है, साइन इन कंप्लीट करना है आपको। जैसे ही आपका एप्लीकेशन यहाँ पे कंप्लीटली स्टार्ट हो जाएगा, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगा। कुछ बेसिक डिटेल्स आपको Groww एप्लीकेशन में होम पेज पे देखने मिलती है। अब यहाँ पे nominee आपको ऐड करना है, आपको जाना है प्रोफाइल ऑप्शन में, जो आपको right hand side top corner में विजिबल हो जाएगा। दोस्तों प्रोफाइल ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट अकाउंट डिटेल्स वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है, तो आपको एरो विजिबल हो जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट पेज पे आपको आपका नेम यहाँ पे विजिबल हो जाएगा, डेट ऑफ बर्थ, आपका जो मोबाइल नंबर आपने ऐड किया है वो, आपका ईमेल आईडी आप चेक कर सकते हो यहाँ पे, आपका पैन नंबर आप चेक कर सकते हो, जो डिटेल्स आपने अकाउंट क्रिएट करने के टाइम पे दिए थे वो सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे nominee डिटेल्स का एक ऑप्शन आपको मिलता है। तो nominee ऐड करने के लिए आपको देखिए यहाँ पे add nominee का भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो add nominee के ऊपर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पे आपको nominee का नेम यहाँ पे एंटर करना है, आपका रिलेशनशिप क्या है उनके साथ वो एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ nominee की और nominee का आइडेंटिटी प्रूफ। अभी आइडेंटिटी प्रूफ में आप क्या क्या दे सकते हो यहाँ पे, आधार नंबर है, पासपोर्ट है, पैन नंबर है, यहाँ पे वोटर आईडी नंबर है या ड्राइविंग लाइसेंस नंबर है। आप इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करके डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हो। सारी डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करने के बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। तो मैं जल्दी से सारी डिटेल्स फिलअप कर देता हूँ। दोस्तों सारे डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिलअप कर दिए हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि आपको यहाँ पे nominee क्यों ऐड करना चाहिए। देखो ये जो पर्टिकुलर अकाउंट है ये मेरा अकाउंट है। अगर इन केस मुझे कुछ हो जाता है तो मेरा जो ब्रोकर है उसके पास मेरे अकाउंट का एक्सेस नहीं होगा यहाँ पे। तो ये बात जो है समझने वाली है। तो ब्रोकर जो है यहाँ पे nominee के साथ कॉन्टैक्ट में आएगा और मेरे अकाउंट को फिर एक्सेस कर सकता है। तो अगर इन फ्यूचर मेरे जाने के बाद या मुझे कुछ होने के बाद अगर इन्वेस्टमेंट मेरी सेल आउट करनी है तो ऑब्वियसली वो मेरा nominee जो मैंने यहाँ पे दिया गया है वो nominee सेल कर सकता है। तो इसलिए आपको nominee ऐड करके रखना चाहिए अगर आप कहीं पे भी कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो। तो जैसे मैंने बताया डिटेल्स भर दिए है, आप कंफर्म पे क्लिक करना है डिटेल्स भरने के बाद। और एक चीज़ दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है कि आप मैक्सिमम तीन nominee ऐड कर सकते हो, तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा जब भी आप nominee ऐड करोगे। तो दोस्तों कंफर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद एक बार फिर से हम अकाउंट डिटेल्स के पेज के ऊपर आ चुके हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक बार आने के बाद आपको पीछे जाना है। पीछे जाने के बाद नीचे ऐसा स्क्रीन को स्लाइड कर दीजिए और रिफ्रेश का साइन आपको ऊपर आ जाएगा, या फिर आप एप्लीकेशन बंद करके बैकग्राउंड से क्लोज कर दीजिए और फिर से एप्लीकेशन ओपन कीजिए, तब रिफ्रेश हो जाएगा हर एक चीज़। वापस अकाउंट पे आइए यहाँ पे और नीचे स्क्रोल कर दीजिए। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे nominee डिटेल्स आपको विजिबल हो जाएगा। जहाँ स्टार्टिंग में add nominee का ऑप्शन आ रहा था वो अभी है नहीं, तो आपको ये nominee डिटेल्स का जो ऑप्शन है ये सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो nominee डिटेल्स जो है वो विजिबल हो जाएंगे। आपने किसको nominee ऐड किया है, क्या प्रूफ यहाँ पे सबमिट किया था आपने, वो डिटेल आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। तो दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करना है अगर आपको Groww एप्लीकेशन में nominee ऐड करना है तो। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।